दोस्तों, अनचाहे बाल जो किसी को भी पसंद नहीं होते हैं, अगर आप भी हैं अनचाहे बालों से बहुत ही ज़्यादा परेशान और चाहते हैं एक परमानेंट सोल्यूशन, तो आज की ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगी, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा नेचुरल ट्रीटमेंट जिससे आपको अनचाहे बालों से मिलेगा हमेशा के लिए छुटकारा। सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप डिटेल में मैंने इस वीडियो में बताया है, तो वीडियो को ध्यान से देखें जिससे आप बहुत ही आसानी से अपने अनचाहे बालों को जड़ से खत्म कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे जो पहली चीज़ आपको लेनी है वो लेनी है यहाँ पर आपको एलोवेरा। मैंने फ्रेश एलोवेरा लिया है, अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट का जो एलोवेरा जेल होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से फ्रेश लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अब हम क्या करेंगे, इसके साइड में जो कांटे होते हैं उन्हें काट लेंगे और इसके बाद ना इसके ऊपर की जो स्किन है इसको छील देंगे। तो देखिए मैंने इसको छील दिया है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसका ये जो जेल है इसको इस तरह से चाकू की मदद से इस तरह से खुरच कर निकाल देंगे। इस तरह से चाकू से हम इसको निकालते हैं ना तो बहुत ही आसानी से निकल जाता है, कोई भी लम्स इसके अंदर नहीं रहते हैं। तो ये देखिए जेल हमारा यहाँ पर निकल चुका है और इसके ये जो स्किन है इसको हम निकाल कर अलग कर देते हैं। अब हम लेंगे दोस्तों एक बाउल और ये जो हमारा जेल है निकला हुआ इसको हम इस तरह से हाथ से इकट्ठा करके इस बाउल के अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग एक बड़ा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर जेल को निकाल लिया है। अगली चीज़ लेनी है दोस्तों आपको खीरा। खीरा को लेने के बाद आपको ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा खीरा कट कर लेना है और कट करने के बाद कद्दूकस लेके इसको थोड़ा सा कद्दूकस कर लेना है, क्योंकि इसका जो रस है वो हमें चाहिए। ये रेमेडी दोस्तों इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि तुरंत का तुरंत आपको रिजल्ट भी देगी और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल रेमेडी है। अब देखिए इस खीरे को हम क्या करेंगे, इस तरह से निचोड़ देंगे। लगभग आधा चम्मच के करीब हमें इसका जो रस है वो एलोवेरा जेल के अंदर डाल देना है और डालने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, अच्छे से इसको चम्मच से मिक्स कर देना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो शेयर जरूर कीजिएगा। अब दोस्तों इस रेमेडी को बहुत ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए, हमारे अनवांटेड हेयर को रिमूव करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ इनो। जी हाँ, लगभग आधा चम्मच के करीब इनो को मैंने इस जेल के अंदर डाल दिया है और डालने के बाद हमें क्या करना है, इस तरह से इसको मिक्स करना है। जैसे ही आप इसको मिक्स करोगे आप देखोगे बहुत सारे बबल्स बनना शुरू हो जाएंगे और ये जो मिश्रण है बहुत ही ज़्यादा फ्लफी हो जाएगा। अब इस मिश्रण में दोस्तों एक से दो चीज़ें मैं और ऐड करने वाली हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है अनवांटेड हेयर को रिमूव करने के लिए। देखिए मैंने यहाँ पर लिया है नींबू। नींबू की कुछ बूंदें आपको क्या करना है, इस मिश्रण के अंदर डाल देनी है। इससे आपकी स्किन पे कोई कालापन भी नहीं आएगा और जहाँ पे भी आप इस मिश्रण को लगाएंगे ना तो वहाँ की स्किन भी बहुत ही ज़्यादा फेयर हो जाएगी, क्योंकि नींबू में होता है विटामिन सी जो हमारी स्किन के कलर को बहुत ही ज़्यादा फेयर कर देता है, ये एक नेचुरल ब्लीच की तरह काम करता है। तो ये जो मिश्रण है, ये जो आप रेमेडी कह सकते हैं, ये हमारी बनके तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर लेना है आपको चुटकी भर के नमक, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल चुटकी भर के नमक इसके अंदर डाल दीजिए। इससे जो बालों की ग्रोथ होती है दोस्तों वो बहुत तेज़ी से कम होती है।
इसको डालने के बाद अच्छे से आपको इसको मिक्स कर देना है। जैसे ही आप नमक डालोगे आप देखोगे कि जो झाग झाग से है ना वो कम होना शुरू हो जाएंगे। बस इसको आपको अच्छे से इस रेमेडी के अंदर मिक्स कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर एक लास्ट चीज़ हम इसके अंदर और ऐड करेंगे। हमें लेना है यहाँ पर कोलगेट। कोई भी पेस्ट आपको नहीं लेना है, जो कोलगेट होता है वाइट वाला वही पेस्ट आपको चाहिए। तो लगभग जितनी एक बार में हम करते हैं ना उतना ही कोलगेट आपको ले लेना है और इस रेमेडी में आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन आप देखोगे थोड़ी देर में ये जो कोलगेट है ना दोस्तों अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो जाता है। तो ये जो रेमेडी है दोस्तों हमारी बनके तैयार हो चुकी है। किस तरह से आपको यूज़ करना है चलिए देखते हैं। सबसे पहले शरीर का वो अंग जहां पर आपको इसको अप्लाई करना है अच्छे से आपको पोंछ लेना है, पसीना वगैरह वहां पर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने पैरों पर आपको इसको करके दिखाया है, इसी तरह से अपने हाथों पर, अपर लिप्स पर भी आप इसको कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको अच्छे से आपको क्या करना है, अपने बालों पर लगा देना है। जैसे मैं लगा रही हूँ ना सेम इसी तरह से आपको अच्छे से इसको अप्लाई कर लेना है और इसको पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। दस मिनट के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक टिश्यू पेपर लेना है और टिश्यू पेपर लेने के बाद आपको इस रेमेडी को पोंछना है। पहली बार में आप देखेंगे दोस्तों जितनी जगह पे आपने इस क्रीम को लगाया होगा ना वहाँ के बाल बहुत ही आसानी से रिमूव हो जाएंगे। रिजल्ट आपके सामने है, आप देख ही सकते हैं। बिना दर्द, बिना पार्लर जाए आप अपने अनचाहे बालों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। कुछ लोगों को दोस्तों वैक्स कराने में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, तो आपके लिए ये खास रेमेडी है, इसको ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा। अपने शरीर के अनचाहे बालों को आप बहुत ही आसानी से कम कर सकते हैं और धीरे-धीरे आप देखेंगे उनकी ग्रोथ होना बिल्कुल बंद हो जाएगी।
अच्छे से इस रेमेडी को पोंछने के बाद आप चाहें तो इस एरिया पे आइस क्यूब भी लगा सकते हैं, जिससे ठंडक भी मिलेगी और साथ ही दोस्तों कोई रेडनेस भी नहीं आती है। चलिए मैं आपको ना अपने फेस पर भी इसको करके दिखाती हूँ कि कैसे आपको यूज़ करना है।
अब कई सारी लेडीज़ ऐसी होती है जिनके अपर लिप्स बहुत ज़्यादा होते हैं, हर दसवें दिन वो निकल आते हैं। जैसे ही वो थ्रेडिंग कराती हैं वैसे ही आपने देखा होगा थोड़े दिनों में मोटे-मोटे तीखे-तीखे से बाल हमारे फेस पर आना शुरू हो जाते हैं। तो इस रेमेडी को आप इस तरह से अपने फेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ लोगों के कान के पास बहुत ज़्यादा बाल होते हैं तो कान के पास भी आप इसे लगा सकते हैं। कुछ लेडीज़ लोगों को आपने देखा होगा ठोड़ी पर बाल निकल आते हैं हार्मोन्स चेंज की वजह से, तो आप इसे अपनी ठोड़ी पर, होठों के ऊपर, कान के आसपास के एरिया में भी लगा सकते हैं। हंड्रेड परसेंट सेफ है, कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है और एकदम नेचुरल चीज़ों का हमने यहाँ पर यूज़ किया है। तो इसी तरह से देखिए जहाँ जहाँ भी आपके बाल हैं ना वहाँ पर आपको इस रेमेडी को अच्छे से अप्लाई कर लेना है और अप्लाई करने के बाद इसको ऐसे ही पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देना है, जिससे ये जो रेमेडी है वो आपके जो बाल हैं उनकी जड़ों को कमज़ोर कर सके। और जब आप इसे हटाएं तो इसी के साथ ही आपके जितने भी अनवांटेड हेयर हैं, अनचाहे बाल हैं, वो अच्छे से रिमूव हो सके। पाँच से दस मिनट रखने के बाद इस तरह से कोई भी कपड़ा ले लीजिएगा या आपको चम्मच ले लेना है और उससे इस तरह से इस रेमेडी को पोंछते हुए निकाल देना है।
जितने भी आपके फेस पर छोटे छोटे से रुए होंगे, जितने भी अनवांटेड हेयर होंगे, आप देखेंगे इस पैक के साथ ही निकलते हुए चले आएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, सादे पानी से अच्छे से अपने फेस को धुल लेना है। तो जैसे मैंने बताया है वैसे ही कीजिएगा, कोई भी चीज़ आपको स्किप नहीं करनी है, वरना आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। चेहरे को अच्छे से धुलने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर एक खीरे का टुकड़ा लेना है। अच्छे से इसको फ्रिज में रख दीजिएगा, इससे ठंडा हो जाएगा। और इसके बाद जहाँ के भी आपने बालों को रिमूव किया है वहाँ पर आपको इसको अच्छे से रब कर लेना है। इससे आप देखेंगे आपको ठंडक भी मिलेगी, कोई रेडनेस नहीं आती है। साथ ही जो खीरा होता है दोस्तों हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके बहुत सारे पैक मिल जाते हैं मार्केट में और बहुत सारे पैक बनाकर हम घर पे लगाते भी हैं, तो ये स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। इस तरह से आप लगाओगे तो आप देखोगे जहाँ के भी आपने बालों को रिमूव किया है वहाँ की स्किन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाएगी, कोई भी कालापन नहीं आएगा। इस तरह से लगाकर पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिएगा और इसके बाद आप चाहें तो नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया सा रिजल्ट आपको मिलेगा। जितने भी आपके अनचाहे बाल हैं, जितने भी अनवांटेड हेयर हैं, उनसे आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों एक बार इस रेमेडी को बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो अगर जरा सा भी अच्छा लगा हो तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, इसी उम्मीद के साथ आज की वीडियो का मैं यहीं पे एंड करती हूँ। कल फिर से मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.